सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। मैं आशुतोष आपका अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो हमारा बहुत ही धमाकेदार होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियोज़ में मैं आपको ऐसा एम्पलीफायर बताने जा रहा हूँ जो कि सबसे हाई वोल्टेज में होने वाले हैं, यानी कि आपको ये ये वीडियो आपको दस हज़ार वाट के एम्पलीफायर पर होने वाला है। इस वीडियो में मैंने तीन एम्पलीफायर को रखा है जो कि बेस्ट एम्पलीफायर होने वाले हैं, बहुत ही भरोसेमंद और बहुत ही जेन्युइन कंपनी से ये एम्पलीफायर बिलोंग रखते हैं, यानी कि ये चुनिंदा एम्पलीफायर्स हैं आपके लिए और आपके डीजे के लिए बहुत ही बेस्ट एम्पलीफायर्स होने वाले हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप इसे एम्पलीफायर को कितने प्राइस रेंज में बाई कर सकते हैं और इसका फुल इन्फॉर्मेशन वीडियो बताएंगे कि आप इसके टू ओम, फोर ओम और एट ओम पर ये कितने वाट का आउटपुट निकाल कर देगा और इसकी सारी स्पेसिफिकेशन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगी। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, बात करें अपने पहले एम्पलीफायर की, तो होने वाला है हमारा zyfarlabs की तरफ से। zyfarlabs को शायद ही कोई डीजे वाला भाई नहीं जानता होगा। zyfarlabs अपने बेस और साउंड क्लियरिटी के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है। इसके टक्कर में शायद ही कोई एम्पलीफायर होगा, इसलिए सबसे नंबर वन पर मैंने zyfarlabs को रखा है। zyfarlabs के इस एम्पलीफायर का मॉडल नंबर होने वाला है zyfarlabs z10, यानी कि दी डस्टर सीरीज़ का ये एम्पलीफायर है। ब्लू सीरीज़ में जो आता है उस सीरीज़ के ये एम्पलीफायर मैंने लिया है, जो कि इसका मॉडल नंबर जेड टेन है, यानी कि ये दस हज़ार वाट का एम्पलीफायर होने वाला है। बात करें इसके आउटपुट की, तो ये आपको एट ओम पर इक्कीस सौ पचास वाट का आउटपुट निकाल कर देगा दोनों चैनल्स पर। और फोर ओम की बात करें तो ये फोर ओम पर आपको तीन हज़ार चार सौ पचास वाट का आउटपुट निकाल कर देगा पर चैनल पर। वहीं बात करें इसके टू ओम की, तो ये टू ओम पर आपको पाँच हज़ार पाँच सौ वाट का आउटपुट निकाल कर दे देगा पर चैनल पर, यानी कि ये आपको ग्यारह हज़ार का आउटपुट देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, ये एम्पलीफायर बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। आप इस अपने स्पीकर्स को इस पर कनेक्ट कीजिए, बहुत ही पावरफुल आपको आवाज़ देखने को मिलेगी। काफ़ी लॉन्ग थ्रो के साथ में आपको इसका बेस फील देखने को मिलेगा। बात करें इसके डैम्पिंग फैक्टर की, तो इसका डैम्पिंग फैक्टर आपको एक हज़ार देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा रखा गया है। फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स की बात करें तो इसका फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स आपको बीस हर्ट्ज से लेकर वन किलो हर्ट्ज तक होने वाला है, यानी कि आपको इसमें बेस बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलेगा, इसमें लो फ्रिक्वेंसी की मात्रा आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। ये क्लास डी का एम्पलीफायर है, तो आप समझ ही सकते हैं कैसा एम्पलीफायर होने वाला है। बहुत ही लाइट वेट एम्पलीफायर होने वाला है और आपको इसमें ले जाने ले जाने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होने वाली है। बात करें इसके अप्रॉक्स प्राइस की, तो इसका अप्रॉक्स प्राइस आपको एक लाख बीस हज़ार से एक लाख तीस हज़ार के आसपास देखने को मिलेगा। प्राइस थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, क्योंकि ये एम्पलीफायर हमेशा शॉर्टेज में रहता है, तो जैसा एरिया रहेगा मार्केट के हिसाब से प्राइस थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, पाँच दस हज़ार का फ़र्क आ सकता है, क्योंकि ये एम्पलीफायर हमेशा से शॉर्टेज में रहता है, किसी ही दुकान पर आपको शायद ही देखने को मिलेगा। ये एम्पलीफायर ब्लू सीरीज का एम्पलीफायर है, तो आप इस पर टॉप और बेस दोनों रन करा सकते हैं, क्योंकि ये टू ओम पर रिकमेंडेड है, तो आप इसे टू ओम पर भी रन करा सकते हैं, कोई दिक्कत आने वाला नहीं है। जो हमारा रेड वाला सीरीज़ है, इसमें रेड वाले सीरीज़ को आप बेस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें फोर ओम का ही ऑप्शन दिया गया है, टू ओम टू ओम का ऑप्शन इसमें नहीं दिया गया है, लेकिन इसमें टू ओम का ऑप्शन है तो आप इसे रगड़ कर चला सकते हैं, कोई दिक्कत आने वाला नहीं है। कंपनी इस पर आपको दो साल की गारंटी देती है, तो आप इसे बेफिक्र होकर खरीद सकते हैं। आपके डीजे में ये चार चाँद लगाने वाला है, आप प्रॉफिट के अलावा इसमें लॉस आपका नहीं होगा। सो फ्रेंड्स चलिए बढ़ते हैं अपने अगले एम्पलीफायर की तरफ। तो होने वाला हमारा ati pro की तरफ से, जो कि हमारा ati pro अभी के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा जाना माना ब्रांड हो चुका है और इसके स्पीकर्स और एम्पलीफायर और नेटवर्क बहुत ही ज़्यादा आपको यूज में देखने को मिलेंगे और बहुत ही अच्छी क्वालिटी में आपको ये प्रोडक्ट प्रोवाइड कराते हैं। सो फ्रेंड्स आज हम इन्हीं के एम्पलीफायर के बारे में बताया जाए, जिसका मॉडल नंबर होने वाला है ATI ten thousand, यानी कि ये दस हज़ार वाट का एम्पलीफायर आपको देखने को मिलेगा। बहुत ही अच्छा एम्पलीफायर है, इसका लुक बहुत ही अच्छा दिया गया है, जैसे कि आप लोग देखते बहुत अट्रैक्टिव लुक है, जिसे देखते ही आपको लेने का मन करेगा क्योंकि इसका डिज़ाइन ही बहुत ही अट्रैक्टिव रखा गया है। सो फ्रेंड्स चलिए जान लेते हैं इसका ओवरऑल स्पेसिफिकेशन कि ये आपको कितने वाट का आउटपुट देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स बात करें इसके एट ओम की, तो ये एट ओम पर आपको पच्चीस सौ वाट का आउटपुट देगा पर चैनल पर। और बात करें वही इसके फोर ओम की, तो ये फोर ओम पर आपको चार हज़ार पाँच सौ वाट का आउटपुट निकाल कर दे देता है दोनों चैनल्स पर। और वहीं बात करें इसके टू ओम की, तो ये टू ओम पर आपको पाँच हज़ार वाट का आउटपुट निकाल कर देता है दोनों चैनल पर। तो फ्रेंड्स आप इसे बेस के लिए इस्तेमाल में ले सकते हैं, ये बेस के लिए ही खासकर एम्पलीफायर बनाया गया है। बेस इसमें आपको भरपूर मात्रा में मिलेगा, हाई पंच और हाई वाइब्रेशन के साथ में आप इसे यूज में ले सकते हैं। आपके डीजे में ये चार चाँद लगाने वाला है, तो फ्रेंड्स आप इसे ले सकते हैं, आप इसे बाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स चलिए बात करते हैं इसके ब्रिज मोड की। तो ये एट ओम के ब्रिज मोड पर आपको आठ हज़ार वाट का आउटपुट निकाल कर देगा। और वहीं बात करें इसके फोर ओम के ब्रिज मोड की, तो आपको फोर ओम पर ये आपको दस हज़ार वाट का आउटपुट निकाल कर दे देता है। इसका डैम्पिंग फैक्टर बहुत ही हाई दिया गया है, तो आप इसे बेस में बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलने वाला है। बेस आपको इसमें हाई प्रेशर के साथ में मिलने वाला है क्योंकि इसका डैम्पिंग फैक्टर दो हज़ार दिया गया है। वेट की बात करें तो इसका ओवरऑल वेट आपको 40 केजी के आसपास देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी हैवी एम्पलीफायर हो जाता है। उस हिसाब से इसका वेट भी बहुत ही हैवी दिया गया है। इसका अप्रोक्स प्राइस की बात करें तो इसका अप्रोक्स प्राइस आपको नब्बे हज़ार से एक लाख के बीच में देखने को मिलेगा, क्योंकि ये एम्पलीफायर बहुत ही ज़्यादा डिमांडेबल एम्पलीफायर है और बहुत ही पावरफुल एम्पलीफायर है, तो इसका प्राइस भी आपको हाई देखने को मिलेगा। प्राइस थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकते हैं एरिया और मार्केट के हिसाब से, तो आप लोग उतना मैनेज कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स चलिए बढ़ते हैं अपने तीसरे एम्पलीफायर की तरफ। तो तीसरा एम्पलीफायर हमारा होने वाला है nx audio की तरफ से, इसका मॉडल नंबर होने वाला है
N ten K M K two.
इसका मॉडल नंबर बहुत ही ज़्यादा यूनिक दिया गया है, यानी कि आप इसे बहुत ही लंबा समझ लीजिए कि ये एम्पलीफायर का मॉडल नंबर लेने में काफ़ी दिक्कत आती है। शायद आप लोग इसे सही ढंग से ले पाते हैं कि नहीं ले पाते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग इसका नाम एक, एक बारी में ले पाते हैं कि नहीं ले पाते हैं। सो फ्रेंड चलिए बढ़ते हैं अपने एम्पलीफायर के स्पेसिफिकेशन की तरफ। तो बात करें इसके फोर ओम की, तो ये फोर ओम के आउटपुट पे आपको चौबीस सौ वाट का आउटपुट देगा एट फोर चैनल पर, यानी कि ये आपको चार चैनल का एम्पलीफायर देखने को मिलेगा। फोर ओम के पर चैनल पर आपको ये चौबीस सौ वाट का आउटपुट देखने को मिलेगा। बात करें इसके एट ओम की, तो एट ओम पर आपको ये चौदह सौ वाट का आउटपुट देगा एट फोर चैनल्स पर। टू ओम रिकमेंडेशन इसमें नहीं है, टू ओम का इसमें ऑप्शन नहीं दिया गया है।
और बात करें इसके एट ओम ब्रिज मोड की, तो एट ओम ब्रिज मोड पर आपको चौवालीस सौ वाट का आउटपुट देगा एट दो चैनल्स पर। सो फ्रेंड्स, इसका फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स आपको 20 हर्ट्ज से 25 किलो हर्ट्ज तक देखने को मिलेगा। इसके ओवरऑल वेट की बात करें तो इसका ओवरऑल वेट आपको 16 केजी के आसपास देखने को मिलेगा। डैम्पिंग फैक्टर इसका 500 दिया गया है। सो फ्रेंड्स, ये थी इस एम्पलीफायर की ओवरऑल स्पेसिफिकेशन। ये एम्पलीफायर चार चैनल का एम्पलीफायर होने वाला है, तो आप इसे बहुत ही ज़्यादा यूज में ले सकते हैं अपने डीजे और लाइव प्रोग्राम के लिए, क्योंकि ये चार चैनल का एम्पलीफायर है तो आप इसे बहुत ही ज़्यादा अच्छा आपके लिए होने वाला है। सो फ्रेंड्स, इसके अप्रोक्स प्राइस की बात करें तो इसका अप्रोक्स प्राइस आपको 90 से पंचानवे हज़ार के बीच में देखने को मिलेगा। प्राइस थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। इस वीडियो में जो भी प्राइस रेट बताई गई हैं सभी एम्पलीफायर्स की वो इंटरनेट प्राइस है, तो आप लोग को मार्केट के हिसाब से और एरिया के हिसाब से प्राइस थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, दो चार पाँच हज़ार का फ़र्क आ सकता है, तो आप लोग उतना मैनेज कर लीजिए। मैं एक आइडिया दे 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 रहा हूँ कि आप लोग को इतने से इतने के बीच में आपको एम्पलीफायर मिल जाना चाहिए आपके लोकल एरिए में। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आप वीडियो में दी गई थोड़ी सी भी जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे और आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोज़ हम लेकर आते रहे, जिससे आपको काफ़ी मदद मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, अगर आपका कोई सवाल हो, सुझाव हो या कोई कमेंट हो कि आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट्स छोड़ सकते हैं। मैं ज़रूर से ज़रूर कोशिश करूंगा कि आप लोगों को आपके सवाल का जवाब दिया जाए और आपके टॉपिक पर वीडियो जल्द से जल्द लाया जाए। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।